नमस्कार दोस्तों फिरसे सबागत आपके एक नई वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Motorola One Macro Mobile में आप यहाँ पे Notification Ringtone Change कैसे कर सकते हैं आपने Mobile की तो Mobile की Notification Ringtone Change करने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना है चली जाना है सेटिंग पे और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे और आपको यहाँ पे Sound and Vibration का Option देखने को मिलेगा तो Sound पे क्लिक करेंगे आप और यहाँ पे जाने के बाद आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको default notification sound का option देखने को मिलता है आप इस पर click कर देंगे तो यहाँ पर आपको कफ़ सारे ringtones के option देखने को मिल जाते हैं तो आपको जो पसंद आ रहा है वो आप यहाँ पर set कर सकते हैं तो यहाँ पर यह तो आपकी system के हो जाते हैं और अगर आपको इसको silent करना है notification को तो यहाँ से आप इसको none पर click कर देंगे तो यह silent हो जाता है और यहाँ पर आप scroll करके add notification ringtone पर जब ऐसे करके click करते हैं तो यहाँ पर आपकी जो भी downloaded songs होते हैं वो देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर अगर कुछ भी नहीं show कर रहा तो यहाँ 3 line पर जाएंगे तो downloaded songs आजाएंगे उस पर आप click कर देंगे ठीक है तो यहाँ पर मैं click कर दूँगी और यहाँ पर वो गाना add हो गया है तो पढ़के देख लेंगे कौन सा गाना था तो आप इस पर click करके सुन लेंगे और इसके बाद okay कर देंगे ठीक है तो यहाँ पर notification sound इस step से आप set कर सकते हैं तो इस step से आप यहाँ पर notification sound की setting कर सकते हैं और यहाँ पर media volume बगरा आप set कर सकते हैं कि कितना तेज और कम वाजना चाहिए और यहाँ से आप call volume भी set कर सकते हैं और बाकी यह ringtone की है और यह alarm की volume की है ठीक है तो इस step साथ setting कर लिजेगा तो I hope कई से वीडियो आपको ज़रूर पसंदाया होगा इसी टैप के और में इंट्रोसिंग वीडियो देखने के लिए चैनल पर visit करते रहेगा आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार